Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Hippie App से अपने KTB में पैसे विद्रॉओ कर सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको लाइब प्रूब भी दिखाने वाला हूँ. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, तो एक लाइक जरूर कर देना, तो चलिए मैं टाइमेश्ट की हम इसे डिपोस सुरू करते हैं फ्रेंट्स चलिए सबसे पहले हम हिपी एप को ओपन कर लेते हैं हिपी एप में जो भी पैसे अर्ण किया है, वे मैंने यहां पर वीडियो देखकर ही अर्ण किया है चले हम यहाँ पर पर्फायल अप्रेंड करते हैं और यहां पर गिफ्ट बॉक्स पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास 50 coins ते यानि यहाँ पर मेरे पास 50 रुपया है यहाँ पर देख सकते हो coin balance 50 रुपया लिखा हुआ है तो यह पैसे मैंने यहाँ पर वीडियो देख कर earn किया है तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि Hippie एप में वीडियो देखकर पैसे कमाने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है अगर आप एक new user हो और आप शुरू में अपना account हिपी एप पे create करते हो तो पहले दिन यहाँ पे आपका 20 रुपया 22 रुपया earning हो जाएगा दूसरे दिन आपका यहाँ पे लगबग 10 रुपया नहीं मिलता है तो हिपी एप में वीडियो देखकर पैसे कमाने में काफी ज़्यादा समय लग जाता है तो यहाँ पे मैंने 50 रुपया earn कर लिया है तो चले इसे मैं आपको live withdraw करके दिखाता हूँ अपने ptm wallet में तो यहाँ से चले हम बैग जाते हैं और यहाँ पे हमें पै जो देखकर पैसे अर्ण किया है यहां पे देख सकते हैं कि मैंने किस दिन किटना कॉइं किया है और यहां पे जो भी आप कोईंस करते हो उसका expiry भी होता है यहां पर देख ऑन्पास चार इकात्तर दिन बाद यह कईशन हो जाए और इस को में withdraw नहीं कर पाऊंगा तो expiry र तो चले यहाँ पर हम redeem coins पर click करते हैं उसके बाद यहाँ पर आपके सामने Paytm account link करने का option आ जाएगा तो यहाँ पर आपको अपने Paytm number fill up कर देना है यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दू कि यहाँ पर वही आप Paytm number fill up करना जिस Paytm account में full KYC complete होगा अगर आपके Paytm account में full KYC complete नहीं हुआ है तो उस number को यहाँ पर fill up मत करना क्योंकि अगर आप उस number को fill up करोगे तो यहाँ से पैसे withdraw नहीं होगे यहाँ पर नीचे देख सकते हो यहाँ पर बताया गया है कि आपके Paytm में KYC complete होना चाहिए उसी account number को आपको यहाँ पर fill up करना है तो चले मैं यहाँ पर अपना Paytm number fill up कर लेता हूं तो यहाँ पर मैंने अपना Paytm number fill up कर लिया है Paytm number fill up कर लेने के बाद आपको send OTP पे क्लिक करना है उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओटीप पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमारा OTP Paytm wallet में वे पैसे आपके Paytm में 5-7 दिन के अंदर आपको receive होंगे अगर आपने यहाँ पर गलत Paytm number इंटर कर दिया है तो यहाँ पर अपना Paytm नंबर चेंज भी कर सकते हो तो मेरा Paytm नंबर यहाँ पर सही है तो चले मैं यहाँ पर confirm पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ आ गया reward coins redeemed successfully तो यहाँ पर चले हम okay पर क्लिक करते हैं तो अभी आप देख सकते हो मेरा coins balance 0 हो गया है यहाँ पर coins redeemed 50-100 कर रहा है क्योंकि यहाँ से मैंने 50 coins redeemed कर लिया है तो चले हम वेट करते हैं और देखते हैं कि कब तक यह पैसे मेरे Paytm में हो गया है चले मैं यहाँ पर आपको live payment proof दिखाता हूं तो चले यहाँ पर हम ptm को open कर लेते हैं और यहाँ पर balance and history पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो cashback received from hippie और यहाँ पर 50 रुपे सो कर रहा है चले हम इस पर click करते हैं तो यहाँ पर नीचे आप date or time भी देख री सकते हो received at 11 बचकर 5ssen PM में मिझे यह पैसे receive हुए है और छे फरवाये 2030 मुझे पैसे receive हुए है मैंने यहाँ से थी 2013 को पैसे withdraw कि था और यहाँ पर 6 फरवाये 2030 मुझे इह पैसे receive हो गय किया है तो 4 दीन आपको कैसे लगी अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक किजिए सर किजिए और कमेंट किजिए तो आज के लिए वस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में